सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। इस व्याख्यान से पूर्व मैंने आपके सामने षष्ठी विभक्ति से संबंधित सभी सूत्रों पर चर्चा की थी और इसके उपरांत अब अधिकरण कारक पर हम चर्चा करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको पूर्व में ही बताया था कि कर्म, करण, संप्रदान, अपादान और अधिकरण ये कारक के अंतर्गत आते हैं और षष्ठी विभक्ति के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर मैं आपके सामने अब पुनः कारक पर चर्चा करूंगी और अधिकरण कारक को लेकर मैं आपके सामने बात करूंगी। तो अधिकरण कारक का जो सूत्र है वो आपके सामने है, आधारो अधिकरणम। जैसे हमने किया था कर्तुरीप्सित तमम कर्म, फिर हमने किया था साधक तमम करणम, और फिर हमने अन्य जो है ध्रुवम अपाय अपादानम किया था, और कर्मणा यम अभिप्रैति स संप्रदानम, ये सारे कारक थे। और कारक की जब परिभाषा हम करते हैं तो हम कहते हैं क्रियाम करोति इति कारकम या क्रियान्वयी कारकम, क्रिया सहायक कारकम। तो ये जितने भी अर्थ हैं ये यही स्पष्ट करते हैं कि कारकों का संबंध क्रिया सिद्धि से होता है। एक वाक्य में क्रिया ही सबसे महत्वपूर्ण होती है, इसीलिए वाक्य के लक्षणों को देते हुए आचार्य भर्तृहरि ने वाक्य का एक लक्षण आख्यातम वाक्यम भी किया है। आख्यातम वाक्यम कहने का प्रयोजन है कि आख्यात पद अकेला भी पूरे अर्थ को बता सकता है, पूरा वाक्य बता सकता है। तो अध्याहार करके उससे अर्थ पता चल जाता है। दूसरा ये भी है कि इस संसार में जो कुछ भी क्रियाकलाप है, सृष्टि रचना है, उसमें क्रिया ही प्रमुख है। यदि क्रिया नहीं है तो मनुष्य मृत के समान है। यदि मनुष्य भी यदि उसमें क्रिया समाप्त हो जाती है तो उस व्यक्ति को मृत कहा जाता है। तो ज्ञानम भारम क्रिया बिना, यदि क्रिया नहीं है तो ज्ञान होने पर भी, यदि ये दो प्रकार की क्रियाओं की बात मैं कर रही हूँ, एक तो क्रिया की बिल्कुल वो निष्क्रिय हो जाए व्यक्ति तो वो तो मृत होता है, लेकिन जो व्यक्ति जीवित रहते हुए भी जो है ज्ञान प्राप्त करके भी क्रियान्वित नहीं करता, उसको कार्य नहीं करता उससे, तो वो भी मृत के समान ही होता है और वो जो उसका ज्ञान है वो भार के रूप में होता है। इसीलिए वाक्य में क्रिया का विशेष महत्व है। और कारकों में भी जब हम कारक का पूरा प्रकरण जब हमने देखा तो वहां पर भी जितनी भी विभक्तियां हैं वो क्रिया का उस शब्द से जिस प्रकार का संबंध है उसी के आधार पर विभक्तियां लगाई जाती हैं। तो क्रिया के साथ संबद्ध होने पर ही विभक्ति लगती है। केवल मात्र एक षष्ठी विभक्ति ऐसी है जिसका क्रिया के साथ सीधा संबंध ना होकर और परंपराया वो संबंधित होता है, परंतु परंपरा संबंधित होने के कारण भी आचार्य भर्तृहरि ने भी कहा कि क्रिया पूर्वक ही षष्ठी विभक्ति लगाई जाती है, इसलिए षष्ठी विभक्ति भी कारक ही होती है। तो अब मैं आपको यही बताने जा रही हूँ कि कारक क्रिया से साक्षात रूप से संबद्ध होते हैं और किसी न किसी रूप में क्रिया की सिद्धि करते हैं। तो, तो अब हमारे सामने अधिकरण कारक है। अधिकरण कारक क्रिया की सिद्धि में किस प्रकार से सहायक होता है उसका सूत्र आपके सामने है, आधारो अधिकरणम। और इस सूत्र की यदि हम वृत्ति देखें तो वृत्ति में कहा है कर्तृ कर्म द्वारा तन्निष्ठ क्रियाया आधारः कारकम अधिकरण संज्ञम स्यात्। अब यहाँ पे क्या है कि सीधा साधा ये नहीं कहा कि जो क्रिया सिद्धि में जो आधार के रूप में कार्य करता, क्रिया सिद्धि का आधार जो है वो अधिकरण कारक है। देखिए अधिकरण का जब हमने ये सूत्र किया आधारो अधिकरण, तो सूत्र का अर्थ तो सीधा यही है कि जो आधार होता है, क्रिया का आधार, वो अधिकरण कहलाता है। और आधार का अर्थ होता है आध्रियते अस्मिन इति, अर्थात जिस पर जो है जो धारण करता है, जिस पर धारण किया जाता है, जिस पर आश्रित होता है, उसको हम आधार कहते हैं। तो क्रिया जिस पर आधारित होती है वो कारक अधिकरण कहलाता है। ये इस आ, सूत्र को यदि हम इसकी केवल मात्र बिना किसी संदर्भ के यदि हम इसकी व्याख्या करेंगे तो इसका अर्थ तो सीधा यही है कि क्रिया का जो आधार होगा वो अधिकरण है। परंतु यदि हम देखें तो वाक्य में क्रिया का आधार अपने आप में कोई कारक नहीं हो सकता, स्वयं कोई कारक क्रिया का आधार नहीं हो सकता। आधार बनने के लिए कर्ता या कर्म की आवश्यकता होती है। कर्ता या कर्म के माध्यम से ही कोई आधार बनता है। जैसे मैं कहती हूँ कि वह बैठता है, अब बैठता है तो या मैं इसमें अब आधार की बात तो करनी पड़ेगी ना, तो मैं कहती हूँ वह चटाई पर बैठता है। अब चटाई पर बैठता है तो चटाई और बैठना, ये क्रिया, बैठना क्रिया है और चटाई है, तो ये चटाई आधार कैसे बनेगी? जब तक बैठने वाला व्यक्ति नहीं होगा, बैठने वाला व्यक्ति चटाई के साथ उसका संयोग नहीं होगा, तब तक हम कभी कह ही नहीं सकते वह बैठता है। हम ये नहीं कह सकते चटाई पर बैठता है। तो चटाई बैठना क्रिया का आधार तब तक नहीं बन सकती जब तक बैठने वाला ना हो, और बैठने वाला करता है। यहाँ पे जो वाक्य मैं आपके सामने कह रही हूँ कि देवदत्ता कटे बैठता है, मतलब आस्ते, तो यहाँ पे क्या है कि देवदत्त चटाई पर बैठता है। तो यहाँ पे देखिए बैठना क्रिया का आधार चटाई तभी बनेगी जब देवदत्त के साथ चटाई का संबंध होगा। चटाई का संबंध देवदत्त के साथ जैसे ही होता है वैसे ही ये चटाई आधार बन जाती है बैठना क्रिया की। तो संभवतः ये बात स्पष्ट हो गई होगी कि केवल यदि कोई बैठने वाला ना हो और हम कहें चटाई भी पड़ी हुई है और हम कह रहे हैं बैठता है, बैठता है, लेकिन ये आधार चटाई नहीं बनेगी। बैठना क्रिया करने वाला जब तक उसको नहीं बैठेगा उस पर तब तक नहीं हो सकती है। तो यहाँ पर कर्ता के द्वारा क्रिया का आधार बना है चटाई, इसलिए ये आधार है, अन्यथा आधार नहीं हो सकता। इसी प्रकार से हम कहते हैं स्थाल्याम ओदनम या स्थाल्याम पचति। मैं कहती हूँ स्थाली Sanskrit में पतीली को कहते हैं, तो पतीली में पकाता है। अब यहाँ पे पतीली पकाना क्रिया का आधार तब तक नहीं बन सकती जब तक पकाने वाली वस्तु ना हो। लेकिन जैसे ही मैं उस पतीले के अंदर कुछ पकाने वाला जो सामग्री डाल देती हूँ तो पकाना क्रिया हो जाती है और पकाना पकाना क्रिया का आधार पतीली बन जाता है। अगर मेरे पास पतीली भी है और पकाना क्रिया मैं कहूँ हो रही है, कर रही हूँ, तो कैसे होगी? नहीं हो पाती। पकाना क्रिया का आधार पतीली नहीं बनेगी जब तक उसमें मैं चावल या कुछ और चीज़ नहीं डालूंगी। तो जब मैं कहती हूँ कि स्थाल्याम ओदनम पचती, कि पतीली में चावल बना रहा है, तो यहाँ पे जो चावल है कर्म है, ओदनम कर्म है, तो ये चावल के कारण ही जो पतीली है वो पकाना क्रिया की आधार बनती है। तो इसलिए जब हम वृत्ति में कहते हैं कि कर्तरी कर्म द्वारा तत्निष्ठ क्रियाया आधार, कर्ता और कर्म के द्वारा, जैसे मैंने बताया कर्ता के द्वारा ही आधार बनेगा, कर्म के द्वारा आधार बनेगा। और किसका आधार बनेगा? कर्ता में रहने वाली, तन्निष्ठ, कर्ता में रहने वाली और कर्म में रहने वाली क्रिया। क्रिया किसमें रहती है? कर्ता में और कर्म में। इसीलिए जब कहा आधारो अधिकरणम, तो आ, हमने हमें कहना पड़ा कि कर्ता के द्वारा क्रिया का आधार, कर्म के द्वारा क्रिया का आधार। क्यों? क्योंकि क्रिया कर्ता में रहती है और कर्म में रहती है। क्रिया आधार के साथ सीधा संबंध नहीं हो, संबंधित नहीं हो सकती है। तो इसलिए इसमें वृत्ति है कि कर्तरी कर्म द्वारा, कर्ता या कर्म के माध्यम से उनमें रहने वाली क्रिया का जो आधार होता है वो कारक अधिकरण संज्ञक कहलाता है। उस कारक की अधिकरण कारक संज्ञा होती है। जैसे मैंने आपके सामने उदाहरण दिया था कि कटे देवदत्ता कटे आस्ते, तो ये जो बैठना क्रिया है, उस वो बैठना क्रिया किसमें है? कर्ता में। कर्ता जुड़ेगा, जो क्रिया करनी है बैठना, अर्थात बैठना मीन्स अपना संबंध, झुकना, घुटनों को जो है मिला के और बैठना क्रिया, जो क्रिया की जा रही है बैठना क्रिया, वो कर्ता करता है। और जब वो कर्ता बैठना क्रिया करता है तो तब जिस पर बैठा जाता है वो कट या कोई भी ले लीजिए बैठने वाले स्थान, हम आसंदिका कुर्सी भी ले सकते हैं, तो वो आधार बन जाता है। जब तक कर्ता आधार क्रिया नहीं करेगा तब तक आधार नहीं बनेगा। कर्ता खड़ा हुआ है, कोई क्रिया नहीं कर रहा, हिल नहीं रहा है, और हम कहें कि वो बैठा हुआ है, वो खड़ा हुआ है और हम कह रहे हैं व्यक्ति कुर्सी पर बैठता है, तो ये कुर्सी जो है कभी आधार नहीं बन पाएगी। इसलिए कहा कि उनमें क्रिया रहती है, उनमें मतलब कर्ता और कर्म में। इसी प्रकार से हम कहते हैं कि ओदनम ओदनम पचती, तो ओदन अगर है ही नहीं, और हम कह रहे हैं पचती क्रिया हो रही है, पकाना क्रिया हो रही है, स्थाल्याम ओदनम पचती, तो स्थाली में पकाना क्रिया हो रही है और वहां पे हमने कुछ डाला भी नहीं हुआ है, तो क्रिया कैसे होगी? तो क्रिया तो ओदन में होगी, जो पकना क्रिया है वो तो ओदन के अंदर होगी, अर्थात जो कुछ भी जो परिवर्तन आएगा चावलों में ही आएगा, पतीली तो वैसी की वैसी रहेगी। तो पतीली चावलों के माध्यम से चावलों में रहने वाली क्रिया का आधार है। देखिए, मैंने पहले भी बोला कि कारक क्रिया से संबंधित होते हैं और क्रिया से उनका किसी न किसी रूप में संबंध होता है। यदि यहाँ पे आधार हम ना कहें तो फिर जो है वो आधार बन नहीं सकता। यदि हम ये कहें स्थाली जो है ये आधार नहीं है क्योंकि क्रिया कर्ता और कर्म में होती है, तो ऐसा नहीं है। स्थाली कर्ता और क्रिया के माध्यम से आधार बनती है, क्योंकि स्थाली नहीं होगी तब भी क्रिया निष्पन्न नहीं हो सकेगी। तो संभवतः ये स्पष्ट हो गया कि आधार और अधिकरणम में केवल आधार अधिकरण नहीं हो सकता। क्रिया का आधार जो है तब तक आधार नहीं बनेगा जब तक कर्ता और कर्म नहीं होंगे। इसी बात को आचार्य भर्तृहरि ने अपनी कारिका के माध्यम से भी स्पष्ट किया है। वह कर्तृ कर्म व्यवहितम असाक्षात धारयत क्रियाम उपकर्वत उपकुर्वत क्रिया सिद्धौ शास्त्रे अधिकरणम स्मृतम। तो यहाँ पर भी कहा कर्तृकर्म अव्यवहितम, कर्ता व्यवहितम मतलब कर्ता और कर्म से व्यवहित, अर्थात बिना कर्ता और कर्म के उसके व्यवधान के आधार अधिकरण नहीं बन सकता। और असाक्षात धारयत क्रियाम, और जो अधिकरण है वो क्रिया को असाक्षात साक्षात रूप से धारण नहीं करता है, क्योंकि कर्ता और कर्म के द्वारा क्रिया को धारण करता है, इसलिए असाक्षात धारयत क्रियाम उपकुर्वत क्रिया सिद्धौ, और क्रिया की सिद्धि में उपकारी है। ये बहुत आवश्यक है कारक होने में, जो क्रिया सिद्धि में उपकारी होते हैं वो ही कारक बनते हैं। तो क्रिया सिद्धौ उपकुर्वत उपकार करता हुआ शास्त्रे अधिकरणम स्मृतम, शास्त्र में अधिकरण कारक कहलाता है। तो वही बात जो अभी मैंने आपके सामने स्पष्ट की, वही आचार्य भर्तृहरि ने अधिकरण कारक का लक्षण देते हुए स्पष्ट की है। शब्द कौस्तुभ ने भी आधार अधिकरणम इस सूत्र पर कुछ टिप्पणी की है। और आध्रियन्ते अस्मिन क्रिया इत्याधारा, आधार किसे कहते हैं? आधार की परिभाषा बताते कहा कि जिसमें क्रिया आश्रित रहती हैं, तो क्रियाओं का आश्रय जो है वह आधार है। क्रियाश्रयो कर्तृकर्मणयोर्धारणात् परंपरया क्रियां प्रति आधारः तत्कारणम अधिकरणम स्यात्। इन्होंने भी इसी प्रकार से यहाँ पे स्पष्ट किया कि जब हमने कहा कि आध्रियन्ते अस्मिन क्रिया, तो क्रिया जिसमें आश्रित होती है, क्रिया क्रिया जिन पर आश्रित होती है उसे आधार कहते हैं। तो यहाँ ये भी स्पष्ट आगे कर दिया कि जो क्रिया आश्रय है, वास्तव में क्रिया के आश्रय कौन है? कर्ता और कर्म। तो क्रिया के आश्रय कर्ता और कर्म, इन दोनों को धारण करने, दोनों के धारणार्थ, दोनों धारण करने के कारण परंपरा क्रिया प्रति आधार, परंपरा से क्रिया के प्रति जो आधार होते हैं। क्रिया कर्ता और कर्म को धारण करती है और क्रिया को धारण करता है आधार। तो इस प्रकार से ये अधिकरण कारक जो है वो क्रिया के प्रति आधार है, इसलिए आधारो अधिकरणम ये परिभाषा अधिकरण कारक की दी गई है। और क्योंकि विभक्ति वाला सूत्र भी करना होता है, उसके बिना तो हम विभक्ति लगा के उदाहरण नहीं दे सकते, तो इनके उदाहरण हमारे सामने आ गए हैं। परंतु यहाँ पर विभक्ति की बात करने से पूर्व आधार के संबंध में कुछ विशेष चर्चा है कि आधार भी तीन प्रकार का होता है। उसमें औपश्लेषिको, वैषयिको, अभिव्यापकश्च इत्याधारा त्रिधा। आधार के तीन प्रकार होते हैं, एक है औपश्लेषिक, एक वैषयिक और एक अभिव्यापक। तो तीन प्रकार का आधार कहा गया है यहाँ पे। तो एक तो आधार होता है औपश्लेषिक। औपश्लेषिक आधार उस आधार को कहते हैं जिस जो आधार जो है कर्ता या कर्म के साथ जिसका उपश्लेष होता है। उपश्लेष मतलब संयोग होता है। जब तक उसका परस्पर संयोग नहीं होगा, आधार का आधेय, देखिए आधार और आधेय दो शब्द हैं। आधार वो होता है जो कि आधार बनता है और आधेय जिसका आधार है वो। तो यहाँ पे देखिए औपश्लेषिक आधार, आधार और आधेय जब परस्पर उनका संयोग होता है तभी वो आधार बनता है। जैसे मैंने कहा कि कटे आस्ते, कट पर बैठता है, तो यहाँ देवदत्ता कटे आस्ते, तो देवदत्त कट पर बैठता है। तो यहाँ पर जब तक कर्ता का और कट का संयोग नहीं होगा तब तक कट जो है वो आधार नहीं बन सकता। आधा भी अगर वो झुका हुआ है और पूरा बैठा नहीं है तो हम नहीं कह सकते कि वो कट पर बैठा है। तो ऐसे आधार औपश्लेषिक आधार कहलाते हैं। तो इसी प्रकार से देखिए आधार का जो दूसरा भेद है वो है वैषयिक आधार।
जो विषय से संबंधित आधार होते हैं वो वैषयिक आधार होते हैं। जैसे मोक्षे इच्छा अस्ति, जैसे मोक्ष में इच्छा है, यहाँ पे इच्छा का जो आधार मोक्ष है वो क्या है? वो वैषयिक आधार है। मतलब मोक्ष कोई वस्तु नहीं है जिसका कोई रूप आपके सामने हो, मोक्ष एक विषय है। तो मोक्ष का आधार है, तो मोक्ष विषय होने के कारण ये जो आधार है वो वैषयिक विषय से संबंधित आधार है। औपश्लेषिक आधार का मैंने आपको कर्ता का तो उदाहरण दिया था, कर्म का भी उदाहरण आपके सामने, स्थाल्याम पचति, तो स्थाली में पकाता है, तो यहाँ पर भी जब तक ओदन और स्थाली का संयोग नहीं होगा, उपश्लेष नहीं होगा, तब तक स्थाली पकाना क्रिया के आधार नहीं बन सकती है। इसी तरह से मोक्षे इच्छा अस्ति, तो ये वैषयिक आधार है, मोक्ष एक विषय है जिसमें इच्छा का अस्तित्व बताया गया है। तो इच्छा के होने का आधार क्या है? मोक्ष। तीसरा जो है वो है अभिव्यापक आधार। और अभिव्यापक आधार वो आधार होता है जो कि व्यापक आधार हो, मतलब जिसका जो क्षेत्र हो वो असीमित हो, बहुत अधिक हो। जैसे हम ये कहते हैं कि सर्वस्मिन आत्मा अस्ति, तो यहाँ पे आत्मा किसमें रहती है? सर्वस्मिन। यहाँ पे आत्मा के अस्तित्व के विषय में एक या दो या कोई तीन या कोई जो है सीमा नहीं बांधी कि आत्मा किसमें है। उन्होंने ये बताया है कि आत्मा सब में है। तो आत्मा के अस्तित्व का आधार कौन है? सब। तो ये कैसा आधार है? ये है आपका अभिव्यापक आधार। तो इस प्रकार से आधार के जो तीन प्रकार बताए गए हैं, ये भाषा में तीन प्रकार के वाक्य जो हैं वो जो प्रयुक्त किए जाते हैं। भाषा का प्रयोग इस रूप में होता है, इसलिए आधार के भी उन्होंने तीन प्रकार बता दिए कि आधार बनने के लिए तीन उनके भेद होते हैं, तीन तरह के आधार दुनिया में होते हैं। इससे बड़, बड़ा आधार और अधिक आधार होता ही नहीं है। आधार या तो वैषयिक होता है या फिर औपश्लेषिक होता है, या फिर अभिव्यापक आधार होता है। अब आ, सूत्र में कहा गया सप्तम्यधिकरणे च, यहाँ पर ये कहा गया है कि अधिकरण कारक में सप्तमी होती है, अर्थात जब हम ये निश्चित सुनिश्चित कर लेते हैं कि ये अधिकरण कारक है, तो इसका सुनिश्चय किससे होता है? इसका निश्चय होता है आपने जो सूत्र पढ़ा आधारो अधिकरण, तो आधारो अधिकरण सूत्र के द्वारा जब हम ये सुनिश्चित कर लेते हैं कि ये अधिकरण कारक है, तो फिर जो अधिकरण कारक होता है उसमें जो विभक्ति प्रयुक्त होती है वो सप्तमी विभक्ति प्रयुक्त होती है। तो सप्तमी विभक्ति, अब जब हम विभक्ति प्रकरण करते हैं तो उसमें हमें ये ज्ञात हो जाता है कि किस शब्द के किस विभक्ति में किस प्रकार से रूप चलते हैं। तो जो भी शब्द हम प्रयुक्त करेंगे, क्योंकि अपदम न प्रयुंजित, जब हमें पता चल जाता है कि अमुक शब्द का वाक्य में क्रिया के साथ इस प्रकार का संबंध है, तो उसी संबंध के आधार पर हम कारक निर्णय करते हैं, और जब कारक निर्णयित हो जाता है तो हम विभक्ति लगाते हैं। और विभक्ति लगाने के लिए सूत्र दिए गए, अलग अलग कारकों के संबंध में अलग अलग सूत्र हमारे सामने हैं। और यहाँ पे अधिकरण कारक को लेकर जो सूत्र दिया गया है वो सूत्र है सप्तम अधिकरणे च, अर्थात अधिकरण कारक में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ तक तो एक सूत्र हो गया, लेकिन सूत्र में च का प्रयोग भी किया गया है। तो च का प्रयोग करने का क्या प्रयोजन है? तो च का प्रयोग करने का प्रयोजन है कि यहाँ पे वनस्य दूरे अंतिके वा, यहाँ पे दूर और अंतिक इन अर्थों वाले जो शब्द हैं उनमें जो दूर अर्थ वाले शब्द, दूर और दूर अर्थ वाले शब्दों से षष्ठी सप्तमी विभक्ति का प्रयोग भी होता है। देखिए, एक मैंने आपको बताया था कि वो विभक्ति होती है जो कारक में संबंध के कारण होती है, और एक वो विभक्ति होती है जो कारक के संबंध के बिना प्रयुक्त होती है। तो वो विभक्ति यहाँ च कहने से आई है कि च के प्रयोग से हमें ये प्राप्त होता है कि यहाँ पर सप्तमी विभक्ति होगी। तो वनस्य दूरे और अंतिके, और दूर और दूर आंतिक अर्थेभ्यश्च ये सूत्र है जिसमें कि दूर और अंतिक अर्थ वाले शब्दों के साथ षष्ठी विभक्ति प्रयुक्त होती है, पंचमी भी प्रयुक्त होती है, लेकिन वो वनस्य में है। तो वनात और वनस्य दोनों प्रयुक्त होते हैं, लेकिन जो दूर अर्थ वाले शब्द होते हैं, स्वयं जो दूर और अंतिक या समीप ये अर्थ होते हैं, तो उनके उनमें उनके साथ जो विभक्ति लगती है वो विभक्ति सप्तमी विभक्ति ही प्रयुक्त होती है। तो वनस्य दूरे और वनस्य अंतिके, ये हमारे सामने सप्तमी विभक्ति लगाने का प्रयोजन यहाँ पे क्या है, च का प्रयोग है। च का प्रयोग होने के कारण अधिकरण में तो लगती ही है, इसके साथ साथ जो है अन्य जो है दूर और अंतिक शब्दों में भी सप्तमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि दो हमारे सामने विभक्तियां होती हैं, एक प्रथमा और एक षष्ठी, ये विभक्तियां हैं। परंतु प्रथमा के संबंध में भी कर्ता जब होता है, अनभिहित होता है तो कर्ता में तृतीया होती है, लेकिन अनभिहित जब नहीं होता, कर्ता अभिहित होता है तो प्रथमा होती है। तो क्रिया का कर्ता के साथ संबंध होता है, तो इसलिए उसको हम विभक्ति भी तब कहते हैं जब प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा सूत्र द्वारा जब हम प्रथमा विभक्ति इन अर्थों में करते हैं। लेकिन जब हम क्रिया के साथ संबंध के रूप में करते हैं तो वहां पर अभिहिते च वार्तिककार ने भी कहा है और महाभाष्य में भी कहा है कि अभिहित होता है जब कर्ता तो उसमें भी प्रथमा विभक्ति होती है। तो कर्ता कारक के रूप में जब अभिहित होता है तो उसमें प्रथमा लगती है, जब अनभिहित होता है तो वहां पर कर्तृकरणयोः अनभिहित होता है तो उसमें प्रथमा लगती है। देखिए कर्ता भी जो विभक्तियां हैं वो कारक अनभिहित होता है तभी विभक्ति लगती है। तो जब कर्ता अनभिहित होता है तो अनभिहित होने पर उसमें जो है वो तृतीया विभक्ति लगती है, और जब अभिहित होता है तो उसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग होता है। इसी प्रकार से अन्य विभक्तियों के संबंध में भी आ, हम आ, देख सकते हैं। जब मैंने षष्ठी विभक्ति की बात की तो वो विभक्ति भी है और वो भी कारक भी है। तो इसी कारण, यही कारण है कि ये सारे जितने भी षष्ठी विभक्ति के सूत्र हैं, प्रथमा विभक्ति के सूत्र हैं, ये भी अन्य सूत्रों के समान कृदंत प्रकरण, विभक्ति प्रकरण या कारक प्रकरण के अंतर्गत ही परिगणित किए गए हैं। तो इस प्रकार से आपके सामने मैंने सभी कारकों और उनसे लगने वाली सभी विभक्तियों से संबंधित जो आचार्य पाणिनि द्वारा दिए गए सूत्र थे उनके विषय में, उन पर कात्यायन द्वारा जो वार्तिक दिए गए हैं उनके विषय में, और अन्य जो आचार्य हैं जिसमें काशिकाकार और शब्द कौस्तुभ कार, महाभाष्यकार, इनके जो इस संबंध में जो भी विचार थे उनको मिलाकर उन सबको लेकर मैंने आपके सामने चर्चा की। तो इस प्रकार से आज के लिए इतना ही। अब अगले व्याख्यान में मैं कुछ और विषयों को लेकर आपके सामने उपस्थित होंगी। तब तक के लिए आप सबको मेरा हृदय से धन्यवाद। आप सब इस कार्यक्रम में जुड़े, आ, मेरा उत्साहवर्धन किया, इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरा नमस्कार।